हाँ जी मेरे प्यारे बच्चों, तो आज हम शुरू करने वाले हैं आपका next topic wheel reduces friction. ठीक है, तो व्हील किस तरह से रिड्यूस करते हैं Friction को, आज हम इस चीज़ को देखेंगे। ठीक है, इससे पहले हम Friction के बारे में किस तरह से Friction हमारे लिए ज़रूरी है, किस तरह से हमें नुकसान देता है, मतलब हमारा दुश्मन भी है किस तरह से, और Friction के बारे में हम इन सभी डिटेल्स को पढ़ चुके हैं। आज हम देखेंगे कि व्हील किस तरह से रिड्यूस करता है Friction को। ठीक है, you must have seen attaches and other pieces of luggage. आप सभी ने देखा होगा जो अटैचेज होती हैं और लगेज के जितने भी पीसेज होते हैं उनके अंदर क्या होता है, फिट रहते हैं रोलर्स। इस तरह के रोलर्स क्या होते हैं, इस तरह के पहिए जो हैं वो लगे रहते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से हमें जो वो लगेज है उसको खींचना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। अगर किसी चीज़ में पहिए लगे होते हैं तो उस चीज़ को हम आसानी से खींच सकते हैं। ठीक है, जैसे आज फ्रिज के नीचे भी अब पहिए आने लगे हैं, जो वॉशिंग मशीन है उनके नीचे भी पहिए आने लगे हैं, छोटे छोटे से रोलर्स होते हैं इस तरह के, तो उनको हमें मूव कराना बहुत आसान हो जाता है। लेकिन अगर उनके नीचे ये पहिए ना हो तो मूव कराना बहुत मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आपकी एक्टिविटी भी दे रखी है 12.4 के अंदर। इसमें क्या करना है आपको, बेसिकली इस तरह से तीन चार पेंसिल आपको रख लेनी है। ठीक है, और उसके ऊपर कोई भी एक नोटबुक आप रख लीजिए और उसको फिर मूव कराइए। तो जब आप इस तरह से मूव कराओगे, ये जो पेंसिल है किसकी तरह काम कर रही है, पहियों की तरह काम करेगी, और यहाँ पे जो मूव कराना, जो बुक को मूव कराना होगा बहुत आसान हो जाएगा। ठीक है, तो इसी चीज़ पर बेस जो है वो है आपके व्हील्स, और व्हील्स की वजह से क्या होता है, Friction कम हो जाता है और चीज़ जो है वो आसानी से, ऑब्जेक्ट जो है वो आसानी से मूव कर पाता है। When an body, when one body rolls over the surface of another body, जब एक बॉडी रोल करती है दूसरी बॉडी की सरफेस पर, तो जो रेजिस्टेंस ऑफ इट्स मोशन है वो कहलाता है रोलिंग Friction. ठीक है, यानी कि जब एक बॉडी रोल करती है दूसरी सरफेस जो है ना दूसरी बॉडी की उस पर, तो उस टाइम पे जो Friction लगता है वो क्या है, रोलिंग Friction होता है। ठीक है, रोलिंग Friction का मतलब है जो कि बॉडी रोल कर रही है सरफेस ऑफ अनदर बॉडी। ठीक है, अब क्या है, रोलिंग रिड्यूसेस Friction. रोलिंग क्या होती है, जो आप रोलिंग Friction, रोलिंग क्या है, जब अब आप किसी भी चीज़ को रोल करते हो तो उसकी वजह से क्या होता है, Friction कम हो जाता है। अब मान लो अगर कोई भी चीज़ हमसे नहीं उठती है तो हम उसको क्या करते हैं, घुमा घुमा करके लेकर के आते हैं। ठीक है, या जैसे मेरे को अलमारी ही खिसकानी है, अलमारी जो है अलमारी ही मेरे को खिसकानी है, तो उसको मैं क्या करूँगी, पहले हल्का सा यहाँ से रोल करूँगी, फिर इस साइड से रोल करूँगी, फिर इस साइड से रोल करूँगी, फिर इस साइड से रोल करूँगी। तो रोल करते करते मैं उसको पूरा मूव करा दूँगी। ठीक है, इसी तरह से बहुत सारी चीज़ें जो होती है, जैसे सिलेंडर होता है, सिलेंडर जब भरा हुआ होता है तो वो हमसे नहीं उठता है, तो उसको भी हम क्या करते हैं, रोल कर करके, रोल करा करा के हल्का हल्का सा उसको घुमा घुमा करके हम घर में ले करके आते हैं। ठीक है, Can you now understand why the wheel is said to be one of the greatest invention of mankind? और इसी के साथ साथ आपने ये भी देखा है कि जो लगेज है उसको भी, जिसमें रोलर्स फिट होते हैं, उसको भी मूव कराना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। तो इसी बात से आप समझ सकते हैं कि जो पहिए हैं वो कितनी बड़ी इन्वेंशन है आदमी मैंस के लिए, ठीक है, जो हम ह्यूमन बींग्स हैं हमारे लिए कितनी बड़ी इन्वेंशन है। Since the rolling friction is smaller, जबकि रोलिंग Friction जो होता है स्मॉलर होता है स्लाइडिंग Friction से, ठीक है। तो रोलिंग Friction जो होता है वो क्या होता है, कम होता है as compare to sliding friction, इसलिए स्लाइडिंग रिप्लेस कर दी गई है बहुत सारी मशीन्स में बाय रोलिंग से, ठीक है। जैसे आप देखते होंगे जो आजकल की, जैसे मैंने मशीन्स भी बोला है, ठीक है, जो मशीन्स वगैरह है उन सभी के अंदर क्या लगा दिए गए हैं, पहिए लगा दिए जाते हैं, जिस वजह से उनका मोमेंट बहुत आसानी से हो जाता है, उनको हम ईजिली पुल कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से आपने फ़ैन देखा होगा, सीलिंग फ़ैन, यहाँ पे सीलिंग फ़ैन की भी बात की गई है। इसमें क्या होता है, बॉल बेयरिंग का इस्तेमाल करके hubs and axle of ceiling fan या बाइसिकल में, यानी कि जो बॉल बेयरिंग्स होते हैं उनको यूज़ करके क्या होता है, रोलिंग Friction को यहाँ पर यूज़ किया जाता है, ठीक है। स्लाइडिंग Friction को हटा करके रोलिंग Friction का यहाँ पर यूज़ किया जाता है, जिसकी वजह से जो ये फ़ैन है ये भी बहुत आसानी से घूम पाता है, बाइसिकल हमारे अच्छे से चल पाती है इन बॉल बेयरिंग्स का यूज़ करके, ठीक है। अब आप कहेंगे हब्स एंड एक्सिल क्या होता है। देखो आपने फ़ैन देखा है, फ़ैन देखा है ना आप सभी ने। तो जो फ़ैन होता है, ठीक है, मैं आपको यहाँ पे एक इमेज भी दिखाऊंगी, ये देखो, ये इसी चीज़ को हम देख लेते हैं, ठीक है, इसी से हम समझ लेते हैं। फ़ैन देखा है ना आप लोगों ने, तो फ़ैन में अगर आप देखोगे एक नीचे की साइड, अभी आप आपके घर पे भी लगा होगा, ये जो नीचे की साइड वाला जो एरिया होता है इस तरह से होता है ना फ़ैन, ये नीचे यहाँ पे प्लेट लगी होती है, फिर उसके अंदर ऐसे ऐसे कटोरी सी, फिर ऊपर ऐसे टंगा होता है। तो ये जो ऊपर बाहर वाली जो प्लेट होती है इसको मैक्सिल बोलते हैं, ठीक है। फिर इसके अंदर क्या लगे होते हैं, बॉल बेयरिंग्स लगे होते हैं, और जिसमें आपका कंडेंसर भी लगा होता है, ठीक है। तो वो सभी, वो जो ऊपर की जो है टोपी सी होती है, इस तरह की टोपी नहीं लगी होती इस तरह की, और इसके अंदर क्या होता है आपके बॉल बेयरिंग्स वगैरह, कंडेंसर वगैरह फिट होता है, और यहाँ पे एक डंडा लगा रहता है। तो इसको हम बोलते हैं, इस वाले पार्ट को हम बोलते हैं, इस वाले को ये बोलते हैं हम, इसको हब्स बोलते हैं, ठीक है। और नीचे वाली जो प्लेट होती है उसको हम बोलते हैं सीलिंग। ओके, क्लियर है? वेट ए मिनट, एक सेकेंड बच्चा।
चैप्टर ओपन कर लूँ मैं ज़रा, बच्चा बंद हो गया था। हाँ जी, ठीक है। इसी तरह से बाइसिकल्स वगैरह में भी बॉल बेयरिंग्स का यूज़ करके स्लाइडिंग Friction को हटा दिया गया है और रोलिंग Friction को अपना लिया गया है, ठीक है। ये देखो, ये ये लगे हुए ना, ये देखो फ़ैन के अंदर ये जो ये जो फिट है, ये ये क्या है, ये सभी क्या है आपकी बॉल बेयरिंग्स हैं। इनके अंदर क्या है, ये आपका ये फिट होता है। यहाँ पर जो प्लेट लगी होती है इसके ऊपर, वो क्या होती है, वो एक्सेल होती है। और ये अंदर वाले जो पार्ट आपको दिख रहा है, जो ऊपर टोपी तक दिखेगा, ठीक है, उसके ऊपर डंडा लगा रहता है, वो क्या होता है आपका हब्स होते हैं, ठीक है। इस तरह से बॉल बेयरिंग्स यहाँ पर लगे होते हैं, जिसकी वजह से मूवमेंट कराना जो होता है वो बहुत इजी हो जाता है और इसी तरह से हम Friction को रिड्यूस कर सकते हैं। तो बच्चों बस आज हम थोड़ा सा ही चैप्टर पढ़ेंगे, इतना ही पढ़ने वाले हैं सिर्फ wheel friction के बारे में। नेक्स्ट में हम डिस्कस करेंगे फ्लूइड Friction को। ओके, फ्लूइड Friction में वैसे ज़्यादा कुछ नहीं है, बहुत छोटा सा है, इसको हम नेक्स्ट क्लास में कवर कर लेंगे। ओके, अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। आज थोड़ी मेरी तबीयत सही नहीं है, तो I hope आज का सेशन आपको समझ में आ गया होगा। बस कुछ नहीं है, सिर्फ हमने व्हील रिड्यूस Friction के बारे में बात की है कि किस तरह से पंख जो पहिए हैं वो रिड्यूस कर देते हैं Friction को, क्योंकि पहियों के अंदर क्या होता है, रोलिंग Friction होता है। रोलिंग Friction की वजह से चीज़ों को मूव कराना आसान हो जाता है अगर किसी भी चीज़ में पहिए लगे हुए हों, ठीक है। और अगर हम किसी भी चीज़ को स्लाइड करते हैं, उसको हाथ से धकेलते हैं, तो उसका मूवमेंट थोड़ा भारी, मतलब मुश्किल होता है। ओके, बस आज इतना ही। अब मिलते हैं चलिए नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में हम ये फ्लूइड Friction को भी कंप्लीट कर लेंगे और ये भी कंप्लीट कर लेंगे जो यहाँ पर आपके कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। फिर हम एक्सरसाइज शुरू करेंगे। So that's all for today.